आपने अक्सर सुना होगा लोग बोलते हैं कि खामोखा मुझे परेशान मत करो, खामोखा मुझे परेशान मत करो। ये लखनऊ के आसपास ज़्यादातर बोला जाता है। हम लोग लखनऊ के आसपास के ही है, अवध प्रांत में हमारे लोगों का घर है, अयोध्या से हैं हम लोग। तो यहाँ पर जो है ना एक बड़ी अच्छी हिंदी बोली जाती है, पूरे हिंदुस्तान को पता है। तो खामोखा एक उर्दू शब्द है, मतलब बेवजह जिसे बोलते हैं, कोई काम बेवजह करना, है ना। तो आज हम देखते हैं वीडियो में अपने कि बेवजह जो है किस तरह से हम बोल सकते हैं, कितने प्रकार से। तो बेवजह बड़ा ही अच्छा जो है फ्रेज है और इसके लिए हम जो English में इस्तेमाल करते हैं फ्रेज वो कौन सा, देखिए कि बेवजह अगर बोलते हैं कि आप बेवजह मुझ पर शक मत कीजिए, वो खामोखा मुझसे लड़ झगड़ रहा है, वह खामोखा परेशान हो रहा है या बेवजह परेशान हो रहा है, तो इसके लिए English में कौन सा फ्रेज इस्तेमाल करते हैं, आइए दोस्तों देखते हैं। देखिए दोस्तों, for no reason, for no reason, reason तो जानते हैं, रीजन माने कारण होता है ना, किसी चीज़ की वजह। तो बेवजह के लिए हमको भगाना पड़ेगा फॉर, फॉर नो करना पड़ेगा। रीजन माने वजह होती है, कारण, फॉर नो मतलब किसी के लिए नहीं, फॉर माने के लिए, नो मीन्स नहीं, है ना। फॉर नो रीजन किसी चीज़ के लिए नहीं, अर्थात बेवजह, उसी को उर्दू में बोलते हैं खामखा, ठीक है। तो हम अक्सर बहुत ही बढ़िया फ्रेज बनाते हैं और English में फर्राटेदार बोलने के लिए ये फ्रेजेज इतने ज़रूरी हैं कि मैं आपको बता नहीं सकता हूँ। अब हम लोगों को बोलना पड़ता, लिखना पढ़ना पड़ता है, इसलिए मुझे मालूम है, ठीक है, कितनी बड़ी दिक्कत आती है। तो आपको ये जानना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि फ्लुएंसी के लिए फ्रेज ही एक रामबाण औषधि के रूप में है। फ्रेज के माध्यम से आप फर्राटा English बोल सकते हैं। तो देखिए आज का फ्रेज है फॉर नो रीज़न, यानी बेवजह या खामोखा। तो देखिए पहला सेंटेंस हमारा है, तुम बेवजह मुझ पर शक करते हो। अब ये अक्सर जो है कंप्लेंट के लहजे में हर कोई बोलता है, हर किसी को किसी न किसी से कंप्लेंट रहती है, शिकायत रहती है, है ना। तो शिकायती लहजे में हम लोग बोलते हैं, भाई बेवजह मुझ पर जो है शक मत कीजिए, है ना। आप बेवजह मुझ पर शक कर रहे हैं। ऐसा बहुत सारा जो है वाकया हो जाता है, बहुत सारी इंसिडेंट्स हो जाती है हमारी लाइफ में, या कोई इंसिडेंट्स हो जाती हैं कि हमको कहना ही पड़ जाता है सामने वाले से कि भाई आप बेवजह मुझ पर शक कर रहे हैं। तो कैसे होगा, you doubt. अब इसमें आपको जो सेंटेंस है ना वो बड़े मेहनत से बनाने पड़ेंगे। एक्चुअली है तो फ्रेज बहुत अच्छा, लेकिन सेंटेंस का जो स्ट्रक्चर है ना वो अलग अलग टाइप का है, ठीक है, प्रैक्टिस से आप सीख सकते हैं। तो you doubt on me, doubt on है ना, you doubt on me, आप मुझ पर शक कर रहे हैं, फॉर नो रीजन, बेवजह, ठीक है। अगला देखिए, वह बेवजह लड़ झगड़ रहा है या वह बेवजह जो है या खामोखा लड़ झगड़ रहा है। तो he quarrels, he quarrels for no reason, या बोल सकते हैं he is quarrelling for no reason, है ना। प्रेजेंट इंडेफिनिट और प्रेजेंट कंटिन्यूअस में दोनों में बना सकते हैं। सेंस वही निकलेगा कि वह बेवजह लड़ झगड़ रहा है, तो he quarrels for no reason या he is quarrelling for no reason. और तीसरा हमारा सेंटेंस है, हम बेवजह परेशान हो रहे हैं, हम बेवजह परेशान हो रहे हैं। तो we are getting troubled, get means होना होता है, तो हम हो रहे हैं, we are getting, present continuous tense है। We are getting means हम हो रहे हैं, ट्रबल्ड मीन्स परेशान, ठीक है। ट्रबल्ड थर्ड फॉर्म है, एडजेक्टिव बना हुआ है। वी आर गेटिंग ट्रबल्ड, हम परेशान हो रहे हैं, फॉर नो रीजन, बिना वजह, बिना किसी कारण के, खामोखा। और अगला हमारा चौथा नंबर का, फोर्थ नंबर का सेंटेंस हमारा है, ये लड़के बेवजह बहस कर रहे हैं।
ये लड़के बेवजह बहस कर रहे हैं। अब देखिए इसमें दो वर्ड मैंने इस्तेमाल किया है, एक है आर्गू करना, आर्गूमेंट जो है ना बहसबाजी, और दूसरा है एजिटेट करना। एजिटेट का मतलब होता है जोर जोर से बहसबाजी करना, चिल्लाना, चीखना, है ना। तो ये सेंटेंस हम बनाएंगे इस तरह से, ये लड़के बेवजह बहस कर रहे हैं, these boys are arguing, these boys are arguing. या अगर आपको इस सेंस में करना है कि बहुत चीख चीख कर बहसबाजी कर रहे हैं तो these boys are agitating, आगे फिर फॉर नो रीज़न, है ना, ये हो जाएगा। अब बारी आ गई है होमवर्क की। तो होमवर्क में देखिए तीन सेंटेंस मैं आपके लिए दे रहा हूँ और तीनों ही सेंटेंस में आपको प्लीज़ एक प्यारा सा कमेंट करना है आपको, बिना किसी हिचकिचाहट के, शर्म नहीं करेंगे। देखिए ध्यान दीजिए, अगर पढ़ना है, पढ़ाई लिखाई करना तो ये मत सोचो मुझे नहीं आ रहा है, नहीं बना पाऊंगा तो क्या होगा, ये सब कुछ नहीं करना है। उल्टा सीधा जो भी आ रहा है भाई साहब उसको आप प्लीज़ कमेंट करेंगे, ठीक है। भाइयों और बहनों, मोदी जी की स्टाइल में, ठीक है, भाई साहब ही नहीं होंगे भाई, इस पर बहन जी भी होंगी, तमाम सारे लोग होंगे। तो सबसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ कमेंट जरूर कीजिए। देखिए, गाँव वाले बेवजह चिल्ला रहे हैं, गाँव वाले बेवजह चिल्ला रहे हैं। और दूसरा सेंटेंस है प्रिंसिपल बेवजह प-, बच्चे को पीट रहे हैं। और तीसरा सेंटेंस हमारा है रोहन सुरेश को बेवजह गाली दे रहा है। ये तीन सेंटेंस आपके हैं, गांव वाले बेवजह चिल्ला रहे हैं, प्रिंसिपल बेवजह बच्चे को पीट रहा है और रोहन सुरेश को बेवजह गाली दे रहा है। ये तीन सेंटेंस आपको कमेंट बॉक्स में प्लीज़ ट्रांसलेट करके और छोड़ देना है। और मैं इधर से एक प्यारा सा कॉम्प्लीमेंट आपको जरूर दूंगा। और ये आपको एक बार, दो बार, तीन बार, जितनी भी बार हो सकता है रिवाइंड करके वीडियोस बार-बार देखना है, जो भी मेरे सीरीज में पढ़ रहे हैं। और हमें उम्मीद है कि वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। तो पसंद आया तो प्लीज़ एक लाइक दीजिए प्यारा सा। उसके बाद में आप दूसरों को भी शेयर कीजिए प्लीज़, मेरी रिक्वेस्ट है, ताकि ये आपका चैनल है ये ग्रो हो सके, भाग सके, ठीक है। और तीसरी रिक्वेस्ट ये है, जो भी लोग यहाँ पर आज नए आए हैं, इस पर देख रहे हैं, मेरी रिक्वेस्ट है आपको बहुत बहुत वेलकम है, प्लीज़ सब्सक्राइब आवर चैनल। और एक बात कि आप बेल आइकॉन दबा करके ऑल बटन पर जरूर क्लिक कीजिए ताकि नोटिफिकेशन आप तक पूरी तरह से पहुंच सके। बहुत सारे लोग हैं जो सब्सक्राइब चैनल करते हैं लेकिन ऑल बटन को क्लिक नहीं करते हैं, ये बहुत ज़रूरी होता है दोस्तों। Thank you so much for watching this video.